नमस्कार, स्वागत है आपका दिल से दिल तक healthy heart टॉक शो आप देख रहे हैं। आपके साथ हूं मैं लवीना राज। दिल से दिल तक healthy heart टॉक शो हर भारतीय को हृदय रोग के बारे में शिक्षित और साथ ही जागरूक करने की एक पहल है। आंकड़ों की अगर माने तो आंकड़े ये बताते हैं कि भारत में पश्चिमी देशों के मुकाबले लोग 10 साल पहले ही हृदय रोग से पीड़ित हो जाते हैं। और साथ ही आपको बताएं कि भारत में हर 33 सेकंड में एक आदमी की हार्ट अटैक की वजह से मौत भी हो रही है। और इसीलिए भारतीयों को हृदय रोग से बचाने और जागरूक करने के लिए देश की सम्मानित इंडियन मेडिकल फ्रेटर्निटी के साथ मिलकर दिल से दिल तक healthy heart टॉक शो अभियान की शुरुआत 2018 में ही कर दी गई थी। दिल से दिल तक healthy heart टॉक शो को लाखों भारतीयों ने सराहा है और साथ ही हजारों भारतीय इस अभियान से जुड़े भी हैं, जिसे देखते हुए हर रविवार को दोपहर 12:30 बजे ज़ी हिंदुस्तान के मंच पर भारत के सुप्रसिद्ध हृदय रोग विशेषज्ञ एकजुट होते हैं और एकजुट होकर healthy heart लाइफस्टाइल के बारे में। और इस श्रृंखला में आज हमारे बीच देश के जाने माने हृदय रोग विशेषज्ञ Dr. Aziz Khan. सवाल मेरा Dr. Aziz Khan आपसे रहेगा, हृदय रोग के कारण भारत में मृत्यु दर लगातार बढ़ती जा रही है। आपसे हम सबसे पहले जानना चाहेंगे कि क्या मधुमेह, उच्च रक्तचाप या फिर गुर्दे की बीमारी भी हृदय रोग के बढ़ने का कारण हो सकती है क्या?
भारत में हृदय रोग ये एक मुख्य कारण है जिससे मौतें होती है। ये पाया गया है कि 24 से 26% पॉपुलेशन लोग heart के किसी वजह से उनकी मौत होती है। इसके बहुत कारण हैं। पहले ये सोचते थे हम लोग कि बुजुर्ग लोग ओल्ड एज में जैसे एज बढ़ती है उस समय शायद heart की बीमारियां ज़्यादा हो, लेकिन अभी हम देखते हैं कि यंग लोगों में 30 से 35 साल की उम्र में भी लोग heart की बीमारी से उनकी मौत हो सकती है।
जी
और पहले तो ऐसा दिखते थे कि बेटा पिता को लेके अस्पताल आता था, अभी पिता बेटा को लेके अस्पताल आता है heart की बीमारी लेके। ये बीमारी क्यों होती है?
जी
इसका एक कारण तो है कि फैमिली हिस्ट्री, अनुवंशिका। अगर आपके पेरेंट्स में heart की बीमारी है तो आपको ये चांसेस ज़्यादा है। लेकिन इसके साथ में और भी जो रिस्क फैक्टर्स होते हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है, उनमें से होती है highbloodpressure. अगर आपका bloodpressure ज़्यादा हो, अगर आप में चर्बी का प्रमाण ज़्यादा हो, अगर आप धूम्रपान करते हो, ये तीन मेन कारण है।
जी
इसके साथ में अगर आपको diabetes हो, मधुमेह जिसको हम बोलते हैं, इनमें 4 गुना heart की बीमारी ज़्यादा होती है। अगर आपको मोटापा है, अगर आपको मेंटल स्ट्रेस है, आप अगर एक्सरसाइज न करते हो, आप अगर जंक फूड खाते हो जो फास्ट फूड बोलते हैं, और आजकल की हम जो जीवनचर्या देख रहे हैं, कंप्यूटर के सामने बैठते हैं और जंक फूड खाते हैं और टारगेट्स रहते हैं, ये सब कारणों से heart की बीमारियां ज़्यादा हो रही है।
जी जी बिल्कुल। Dr. Aziz Khan, कोई कैसे जान सकता है कि उसका दिल स्वस्थ है या फिर नहीं है?
अगर आपका दिल स्वस्थ है, आप healthy है और आप रेगुलर अपना सब काम कर सकते हैं, शारीरिक काम, प्रोफेशनल वर्क बिना थकावट के, और आपको कुछ रिस्क फैक्टर्स नहीं है, तो शायद आप नॉर्मल है। आप अदर एक सिंपल वे है कि आप अपना पल्स काउंट कर सकते हैं रिस्क के ऊपर। ये 70 to 90 के बीच में रहता है। अगर ये 70 to 90 चल रहा है मतलब आप ठीक हो। और जब आप कुछ काम करते हो उसके बाद में अगर वो जल्दी नॉर्मल हो जाता है, इसका मतलब आप स्वस्थ हो।
जी।
लेकिन जिनको रिस्क फैक्टर्स होता है, जिनको diabetes है, bloodpressure है, स्मोकिंग है, या हमको रूटीन काम करते में भी कभी थकावट आना महसूस हुई, थकावट महसूस हुई या पाल्पिटेशन हो रहा है, तो हम इमीडिएटली चेकअप करना चाहिए।
जी।
अगर आप 40 साल के ऊपर है तो it is always better कि आप अपना हेल्थ चेकअप करवा लें। हेल्थ चेकअप, सिंपल चेकअप में आप डॉक्टर से कंसल्ट करिए, क्वालिफाइड डॉक्टर से, bloodpressure चेक कराइए, ECG करवाइए, लिपिड प्रोफाइल बोलते हैं जो चर्बी की मात्रा को गिनता है, ब्लड शुगर करवाइए और ज़रूरत पड़ी तो इको और ट्रेडमिल टेस्ट कराइए।
जी।
अगर ये टेस्ट आपके नॉर्मल है तो प्रोबेबली आप नॉर्मल है। लेकिन ये बहुत ज़रूरी है कि इसको पीरियोडिकली चेकअप करना बहुत ज़रूरी है।
है। आखिरी में मैं चाहूंगी Dr. Aziz Khan एक संदेश हमारे दर्शकों के लिए जिससे कि वो हृदय रोगों से बच सके।
बहुत ज़रूरी है कि आपका heart स्वस्थ रहे। और आप अपने heart की केयर नहीं लेंगे तो आप लंबा जीवन नहीं जी पाएंगे, आप healthy जीवन नहीं ले पाएंगे। और सिम्टम जो बताया गया है अभी, कभी भी प्रॉपर सिम्टम्स heart के नहीं होती। पहला ही सिम्टम आपकी डेथ हो सकती है। तो प्लीज़ आप अपने heart की सुरक्षा करिए और इसके लिए आप रेगुलर रिस्क फैक्टर्स जो है उसको बचाइए। आप रेगुलर healthy खाना खाइए, एक्सरसाइज करिए, वजन कम रखिए, बीड़ी सिगरेट तंबाकू से दूर रहिए, स्ट्रेस मत लीजिए और रेगुलर चेकअप कराइए और डाइट में जो healthy डाइट है वही लीजिए एंड प्रिवेंटिव चेकअप कराइए।
जी। जी।
प्लीज़ अपने heart को निगलेक्ट मत करिए। Prevention is better than cure. तो प्रिवेंट करिए बीमारी तक न पहुंचने के लिए।
बिल्कुल। तो हृदय को स्वस्थ कैसे रखा जाए, इस पर आज हमारे दर्शकों के साथ महत्वपूर्ण जानकारी साझा करने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। हमें पूरा यकीन है कि हमारे दर्शकों को महत्वपूर्ण जानकारी आपसे मिली है और आप सभी ने जो जानकारी दी है उसे हमारे दर्शक ध्यान में रखेंगे। बहुत शुक्रिया आप सभी का हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो ज्यादा जानकारी के लिए लॉग इन करना ना भूलें फेसबुक पेज दिल से दिल तक healthy heart पर। आप सभी दिल से दिल तक healthy heart अभियान से यूट्यूब, इंस्टाग्राम और साथ ही ट्विटर के माध्यम से भी जुड़ सकते हैं। लॉग इन करना ना भूलें।